Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं क्लास 11 की जो आपकी Woven Words बुक है उसकी poems. So very interesting poems हैं इस पूरी बुक की। तो आज हम इसकी फर्स्ट पोम स्टार्ट करेंगे विच इज़ the peacock. तो पीकॉक हमको पता ही है, इस बर्ड का नाम पीकॉक है, ये हमारे इंडिया की नेशनल बर्ड है। तो एक ओवरव्यू देने से पहले just we'll just read about the poetess, कि जो पोएटेस है, जो लेफ्ट हैंड साइड पे आप जो मेरे पिक्चर देख रहे हैं, ये हमारी इस पोम की पोएटेस हैं जिनका नाम है sujata bhatt. तो पहले थोड़ा इनके बारे में पढ़ते हैं एंड then मैं आपको एक ओवरव्यू देती हूँ पोम का। इनका बर्थ हुआ है ईयर 1956 में and fortunately with God's grace she is still alive, अभी भी ये अलाइव है। She was educated in the USA and now lives in Germany. तो इनकी जो एजुकेशन है, पढ़ाई है, वो यूएसए में हुई थी और अब ये कहाँ रहती हैं? ये जर्मनी में रहती हैं। She won the Commonwealth Poetry Prize for her collection of poems Bruni Zem in the year 1988. तो इनको कॉमनवेल्थ पोएट्री प्राइज मिल चुका है अपनी पोम्स के कलेक्शन के लिए, और कौन सी बुक के लिए? ब्रूनी जेम के लिए, जो बुक ईयर 1988 में आई थी। From which the peacock is taken, और यही वो बुक है जिसमें से हमारी पोम the peacock जो है वो आज ली गई है और हम पढ़ रहे हैं उसे। Two other books of poems by her are Monkey Shadows. तो इनकी और भी दो बुक्स हैं जिसमें सिर्फ पोम्स यानी पोएम्स हैं, जिनको आप लोग पोएम्स कहते हो। जो सही प्रोनाउंसिएशन है वो होता है पोम, ओके। तो इनकी जो सेकंड पोएम थी वो थी, सेकंड uh, पोम्स की जो बुक थी वो थी मंकी शैडोज, जो कि ईयर 1991 में आई थी। एंड जो सेकंड पोएम्स की बुक थी वो थी द स्टिंकिंग रोज, जो कि ईयर 1994 में आई थी। She has also translated Gujarati poetry into English. इन्होंने गुजराती लैंग्वेज की जो पोएट्री है, जो कविताएं हैं, उनको इंग्लिश लैंग्वेज में भी ट्रांसलेट किया है। अब गुजराती लैंग्वेज क्यों? क्योंकि इनका होम टाउन था गुजरात, तो इसीलिए गुजराती लैंग्वेज की पोम्स को उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट भी किया है। ये अपने नेशन, अपनी कंट्री इंडिया को बहुत प्यार करती हैं, इस वजह से इन्होंने जो आज पोम लिखी है वो हमारी नेशनल बर्ड पीकॉक के बारे में लिखी है। पीकॉक की तारीफ करते हुए, पीकॉक के ब्यूटीफुल कलर्स को डिस्क्राइब करते हुए ये पोम लिखी गई है। ऑल्सो पीकॉक की सिर्फ ब्यूटी इसमें अप्रिशिएट करी गई है इस पोम में। कहा जाता है कि जो पीकॉक होते हैं, पीकॉक होती है वो बहुत ब्यूटीफुल बर्ड है, बहुत सुंदर है, लेकिन जो उसके पैर होते हैं बहुत अगली, बहुत बदसूरत होते हैं। तो इस पोम में उसकी सिर्फ ब्यूटी को डिस्क्राइब करा गया है और जो उसकी नेगेटिव चीज़ें हैं, यानी जो उसकी अगली पैर है, उसके बारे में कहीं भी मेंशन नहीं किया गया है। विच मीन्स कि लाइफ में हमें भी लोगों की सिर्फ ब्यूटी और पॉजिटिव पॉइंट्स को अप्रिशिएट करना चाहिए रादर देन उनके नेगेटिव पॉइंट्स को देखना चाहिए। ओके, सो ये जो पोम है इसमें हम पीकॉक के बारे में, उसकी ब्यूटी के बारे में पढ़ेंगे। ऑल्सो ये पोम में आ, हमारे पोएटेस ने पीकॉक को इसलिए लिया क्योंकि वो इंडिया की नेशनल बर्ड है। जो कलरफुल फेदर्स, जो कलरफुल ये बर्ड है ये हमारे हिंदुस्तान के अलग अलग रंगों को प्रतीत करती है और दर्शाती है। ओके, तो इसीलिए पीकॉक को लिया गया है। Now let's start with the explanation of the poem. Okay, let's start with the poem. His loud sharp call seems to come from nowhere. अब ये हिज क्या है? हिज यूजुअली हम ह्यूमंस यानी आदमियों के लिए यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक बर्ड के लिए यानी कि एक एनिमल के लिए यूज करा गया है हिज। तो यहाँ पे क्लियरली पहले ही वर्ड में जो लिटरेरी डिवाइस यूज हुआ है वो है पर्सोनिफिकेशन। तो पर्सोनिफिकेशन वो पोएटिक डिवाइस है जिसमें हम किसी नॉन लिविंग थिंग को या किसी एनिमल को ह्यूमन क्वालिटी से रिप्रेजेंट करते हैं। यानी हिज यूजुअली या ऑलवेज, मैं तो बोलूँगी ऑलवेज इंसानों के लिए यूज होता है, लेकिन यहाँ पे हिज यूज करा गया है पीकॉक के लिए। Okay, so his loud sharp call seems to come from nowhere, यानी ऐसा लग रहा था पोएटेस को कि जहाँ वो बैठी हैं वहाँ से दूर से कहीं से आवाज़ आ रही है। शार्प कॉल यानी कि जो पीकॉक बर्ड की चहचहाने की या जो इसकी जो इसके जो साउंड है पीकॉक का, वो ज़ोर से कहीं से कॉल आ रहा था, यानी कहीं से आवाज़ आ रही थी और ऐसा लग रहा था फ्रॉम नोवेयर, यानी पीकॉक कहीं दिख नहीं रही थी हमारी पोएटेस को, सुजाता भट्ट को, लेकिन ऐसा लग रहा था आवाज़ आ रही है और फ्रॉम नोवेयर, यानी जहाँ वो देख रही है उनको पीकॉक नज़र नहीं आ रही, लेकिन आवाज़ आ रही है, यानी पीकॉक है लेकिन दिखाई नहीं दे रही। Then a flash of turquoise in the peepal tree. अब ये टर्कवाइज क्या होता है? A greenish blue precious stone. तो ये जो आप स्टोन, ये जो पत्थर देख रहे हो, इसको हम टर्कवाइज स्टोन बोलते हैं और जो इसका कलर होता है वो ग्रीनिश ब्लू कलर का, मतलब इसका जो होता है कलर का, कलर का स्टोन होता है। तो जो पीकॉक के फेदर्स और जो पीकॉक का कलर होता है वो भी एक टर्कवाइज कलर होता है, यानी ग्रीनिश ब्लूइश कलर के उसके फेदर्स होते हैं। तो पोएटेस कहती हैं फिर एक फ्लैश, ऐसा लगा कि मैं वहाँ बैठी हुई हूँ, मेरे सामने से ऐसे एक फ्लैश निकलता हुआ गया टर्कवाइज कलर का, यानी इस कलर का, यानी कुछ झलक देखी वहाँ पर हमारी पोएटेस ने पीकॉक की। और कहाँ पे देखी? इन the people tree, जो पीपल का पेड़ होता है उसके ऊपर चढ़ के बैठा था वो पीकॉक। तो ऐसा लगा था कुछ झलक देखने को मिली ग्रीनिश ब्लूइश कलर की, यानी उन्हें समझ में आ गया कि पीपल ट्री के ऊपर वहां पे एक पीकॉक बैठा हुआ है। अब पीपल ट्री इस पोम में क्यों यूज हुआ है और कोई ट्री क्यों नहीं यूज हुआ? तो इसीलिए यूज हुआ है क्योंकि पीपल ट्री हिंदुस्तान का बहुत माना हुआ पेड़ है। इस पोम में पीकॉक जो कि इंडिया की नेशनल बर्ड है उसके बारे में पोएटेस ने यूज किया, तो पीपल ट्री भी हिंदुस्तान का बहुत जाना माना ट्री है। लोग इस पेड़ की पूजा करते हैं हिंदुस्तान में, इसको सेक्रेट मानते हैं। ऑल्सो पीपल ट्री के नीचे माना जाता है कि बौद्ध भगवान ने इसी पेड़ के नीचे बैठ के एनलाइटमेंट प्राप्त करी थी, ठीक है, तो इसीलिए उन्होंने यहाँ पे पीपल ट्री यूज किया है। तो पोएटेस ने देखा कि पीपल ट्री के ऊपर से एक फ्लैश आया है टर्कवाइज कलर का, यानी ग्रीनिश ब्लूइश कलर का, यानी कि उसके ऊपर कौन बैठी है, बैठा है, एक पीकॉक बैठा है। The slender neck arched away from you as he descends. अब इस वर्ड स्लेंडर का मतलब क्या है? स्लेंडर का मतलब thin in an attractive way. तो जो पीकॉक की गर्दन होती है बहुत पतली सी अट्रैक्टिव वे में कुछ इस तरीके के शेप की होती है, इस तरीके से कुछ ऐसा सा स्लेंडर नेक होता है पीकॉक का, जो कि बहुत सुंदर ब्यूटीफुल होता है। तो यहाँ पे बोल रही है हमारी पोएटेस कि जो स्लेंडर नेक था, जो खूबसूरत सा अट्रैक्टिव नेक था, किसका? पीकॉक का, आर्च्ड अवे फ्रॉम you, ऐसा लग रहा था वो आपसे थोड़ा थोड़ा दूर जा रहा है जैसे जैसे वो डिसेंड हो रहा है, यानी ही यूज हुआ है यहाँ पे। अगेन ही पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है, यानी यूजुअली इंसानों के लिए यूज होता है, लेकिन यहाँ एनिमल यानी एक पीकॉक के लिए, एक बर्ड के लिए यूज हुआ है, तो यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन हिज और यहाँ ही पर। तो इन टू लाइंस का मतलब है कि हमारी पोएटेस कह रही हैं कि जैसे जैसे पीकॉक पीपल ट्री से डिसेंड हो रहा है, यानी नीचे उतरता जा रहा है और कहीं दूर जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि वो मुझसे आर्च अवे हो रहा है, यानी कहीं दूर जाता जा रहा है, क्योंकि वो पेड़ से उतर के कहीं दूर जा रहा है। And as he darts away a glimpse of the very end of his tail. Again यहाँ पे ही यूज हुआ है, that is personification. Darts away का मतलब क्या होता है? To make a sudden quick movement. जब अचानक से क्विक मूवमेंट करते हो यार, एकदम से घूमती है कोई बर्ड, तो उसे हम डार्ट अवे कहते हैं। तो ऑथर कहती हैं या पोएटेस जो है हमारी वो कहती हैं कि जैसे जैसे वो नीचे उतरा उसने क्विक मूवमेंट किया पीकॉक ने, यानी अपनी पूरे पंख फैल मतलब घुमाए और एक ग्लिम्स यानी एक, एक झलक देखने को मिली मुझे उसकी पूंछ के एंड की, यानी कि मुझे उसके जो फेदर्स का जो एंड था वो बिल्कुल उसकी मुझे एक झलक देखने को मिली, जैसे उसने क्विकली जैसे एक राउंड लिया या एकदम जैसे पीकॉक ने मुड़ी होगी, तो थोड़ी सी एक झलकी दिखी उसकी पूंछ की, यानी उसकी टेल की या उसके एंड ऑफ फेदर्स की, यानी बहुत सारे पंखों की। I was told that you have to sit in the veranda and read a book, preferably one of your favorites, with great concentration. तो पोएटेस sujata bhatt कहती हैं कि मुझसे ये बोला गया था मेरे घर के बड़ों ने कि भाई तुम्हें घर के वरांडा में बैठना है, घर के आँगन में बैठना है और एक बुक रीड करनी है, अपनी किताब रीड करनी है, और वो बुक किताब जो है preferably one of your favourites होनी चाहिए, यानी तुम्हारी बहुत सारी फेवरेट किताबों में से जो सबसे फेवरेट किताब है तुम्हारी या एक आध जो फेवरेट किताब है तुम्हें वो किताब बैठ के पढ़नी है और बहुत कॉन्सेंट्रेशन से बहुत ध्यान लगा के तुम्हें वो किताब पढ़नी है।
The moment you begin to live inside the book, a blue shadow will fall over you. तो ऑथर बोलती हैं, पोएटेस बोलती हैं कि उसी क्षण, उसी मोमेंट जब आप किताब के अंदर जीना शुरू कर देते हो, यानी आप अपने आप को कंप्लीटली इंग्रॉस हो जाते हो, बुक में बिल्कुल घुस जाते हो, पढ़ने लगते हो, समझने लगते हो, आपका पूरा कंसंट्रेशन, पूरी लिंक बनी हुई है उस बुक को पढ़ने में। जब आप पूरा इन्वॉल्व हो चुके हो ग्रेट कंसंट्रेशन के साथ उस बुक में, बस उसी वक्त एक ब्लू कलर की परछाई आपके ऊपर पड़ती है। वो ब्लू परछाई किसकी है? ऐसा लगता है कि एक ब्लू कलर की पीकॉक वहां से पास होके चली गई, यानी वहां से उड़ के चली गई या वॉक करके चल के निकल गई वहां से। तो पढ़ते पढ़ते एक ब्लू परछाई, एक छाया दिखी हमारी पोएटेस को, तो वो उसका एकदम कंसंट्रेशन टूट गया, ध्यान भटक गया, क्योंकि कुछ सुंदर सा ब्लू कलर की उसको शैडो देखने को मिली। The wind will change direction. अब ये जो विंड है, जो चलती हुई हवा, बहती हुई हवा है, वो अपना डायरेक्शन चेंज कर देगी। क्यों चेंज करेगी? क्योंकि अब पीकॉक जब अपने पंख फड़फड़ाएगी जोर जोर से, तो जो विंड का डायरेक्शन है वो इधर उधर हो जाएगा भाई, हवा इधर उधर होने लगेगी क्योंकि पंख बहुत तेज तेज चल रहे हैं। The steady hum of the bees in the bushes nearby will stop. Steady का मतलब क्या होता है? स्टेइंग द सेम कंटिन्यूसली, कोई ऐसी आवाज़ जो हमेशा सेम रहती है और कंटिन्यूअसली चलती रहती है, जैसे बीज यानी मधुमक्खियां, हनी बीज की जो भुनभुनाहट की आवाज़ होती है इस टाइप की, ये कंटिन्यूअसली चलती रहती है, चलती रहती है और सेम रहती है। तो पोएटेस कहती हैं कि पास की जो बुशेज हैं, पास में जो झाड़ियां हैं, वहाँ पे एक मधुमक्खी का, मक्खियों का छत्ता है, और वहीं पे से ही बहुत कंटिन्यूस जो आवाज़ आ रही होगी हनी बीज की, मधुमक्खियों की, वो अब क्या हो जाएगी, स्टॉप, क्योंकि वहाँ पे पीकॉक आ गई होगी, आ गया होगा और ज़ोर ज़ोर से पंख अपने फड़फड़ा रहा होगा या फैला रहा होगा, तो वो डर के वो हनी बीज भी क्या हो गई, चुप हो गई होगी वहाँ पे। The cat will awaken and stretch. और हो सकता है कि वहाँ पे एक कैट जो थी वो सो रही थी, वो भी एकदम डर गई होगी क्योंकि एक बड़ी सी बर्ड पीकॉक आ गई, तो वो अवेकन यानी जाग जाएगी और जागने के बाद स्ट्रेच करेगी यानी अपनी अंगड़ाई लेगी, क्योंकि वहाँ पे सारे जानवर, कैट का मतलब है कि जो भी जानवर वहाँ पे सो रहे होंगे वो उठ जाएंगे क्योंकि एक बड़ी सी बर्ड पीकॉक वहाँ पे आ चुकी होगी और अपने पंख फड़फड़ा रही होगी। Something has broken your attention. अब ऑथर अपने लिए कह रही है कि बस समझो यहीं पे आपका अटेंशन टूट गया, जो जिस ध्यान से, जिस अटेंशन लगा के आप अपनी उस बुक को पढ़ रहे थे, समझो वो टूट गया क्योंकि पीकॉक अब वहां पे आ गई है, कहीं ना कहीं ऑथर को वो दिखने लगी है उसकी झलकियां। And if you look up in time you might see the peacock turning away as he gathers his tail. अब अगेन ये जो ही यूज हुआ है, ये जो his use हुआ है, ये हम इंसानों के लिए यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे एक पीकॉक के लिए यूज हुआ है, that means यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन नाम का पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। ठीक, तो पोइटेस कहती हैं कि if you look up in time, अगर आप सही टाइम पे अपनी किताब पढ़ते पढ़ते ऊपर देख लेंगे तो आपको पक्के से मौका मिल जाएगा पीकॉक को देखने का, क्योंकि अब तक तो आपको सिर्फ पीकॉक की आवाज़ सुनाई दे रही है पर वो दिखाई नहीं दे रही। अब तक आपको सिर्फ पीकॉक की झलकियाँ, ग्लिम्स, शैडो दिखाई दे रही है ब्लू कलर की, पूरी क्लियरली पीकॉक नहीं दिखी। लेकिन अगर बुक पढ़ते पढ़ते आपने सही टाइम पे से ऊपर देख लिया तो आपको बिल्कुल मौका मिल जाएगा पीकॉक को देखने का और ये देखने का कि कैसे पीकॉक अपने सारे फैले हुए पंखों को गैदर करती है, यानी समेटती हुई वापस कहीं जा रही है। तो और अपनी टेल, टेल का मतलब क्या है, पीकॉक के जितने बड़े-बड़े फेदर्स होते हैं उसके नीचे उसकी छोटी सी टेल होती है जो हमेशा क्लियरली उसकी पंखों की वजह से नहीं दिखती, थोड़ी सी दिखती है। तो अगर जब वो अपने पंख पूरे समेट रही होगी, गैदर कर रही होगी, तो उस वक्त आपको उसकी टेल, उसके पंख देखने का मौका मिल जाएगा अगर सही टाइम पे आप ऊपर देख लेंगे अपनी किताब छोड़ के। To shut those dark glowing eyes, violet fringed with golden amber. अब फ्रिंज्ड का मतलब क्या होता है? नेचुरल बॉर्डर ऑफ हेयर और फाइबर्स ऑफ एन एनिमल। जब किसी एनिमल के बॉडी पे नेचुरल फाइबर्स या जो हेयर, जो बाल होते हैं, उसे हम फ्रिंज्ड कहते हैं। जैसे पीकॉक है तो पीकॉक जब अपनी आंख बंद करती है तो यहाँ पे इस एरिया में इसके छोटे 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 ऐसे हेयर या फाइबर्स दिखते हैं, तो उसे हम फ्रिंज्ड कहते हैं। And what is an amber? A yellow brown substance used for making jewellery. तो एक येलोइश ब्राउनिश कलर का इस तरीके का एक सब्सटेंस होता है जिससे ज्वेलरी यानी जेवरात बनाए जाते हैं, तो वो इस कलर का होता है। तो अगर एम्बर कलर बोला है that means amber, amber colour इस तरीके का येलो ब्राउन कलर होता है। तो यहाँ पे फर्स्ट टू यहाँ लाइंस में क्या बोला है, यहाँ पे बोला गया है कि to shut those dark glowing eyes, जो पीकॉक की आंखें होती हैं वो डार्क काले कलर की होती है, ग्लो कर रही होती है ना, चमक रही होती है। और ऐसा कहा जाता है कि बहुत रेयरली पीकॉक अपनी आंखें यानी पलकों को झपकाती है, यानी ब्लिंक नहीं करती। लेकिन जब भी करेगी तो जब वो अपनी आंखें बंद करेगी तो आपको क्या दिखा दे, देखने का मौका मिलेगा, वायलेट और गोल्डन एम्बर कलर के फ्रिंजेस। यानी अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे पीकॉक के, अ, अ, पीकॉक के नी-, आईज के नीचे अंडर आई पे, तो जब ये अपनी आंख बंद करेगी तो यहाँ पे गोल्डन, गोल्डन सॉरी, अ, यहाँ पे आपको वायलेट कलर इस तरीके का दिखेगा, जो पीकॉक का national, natural blue violet colour है। और ये जो चीज़ है, ये येलोइश कलर की जो चीज़ आपको दिख रही है, ये गोल्डन एम्बर कलर है। तो आपको ये क्लियरली दिखेगा गोल्डन एम्बर कलर और वायलेट कलर जब पीकॉक कभी रेयरली अपनी आंख को या अपनी पलकों को ब्लिंक करेगी यानी झपकाएगी।
It is a tail that has to blink for eyes that are always open. बहुत अच्छी लाइन्स हैं ये। बोला जा रहा है कि जो आंखें होती हैं पीकॉक की वो हमेशा ओपन रहती है, आंखें कभी वो जब पलकें नहीं झपकाती, बहुत रेयरली झपकाती है। वो क्या ब्लिंक करती है, क्या झपकाती रहती है? अपने पंख कभी खोलती है कभी बंद करती है, कभी खोलती है कभी बंद करती है। तो हमें लगता है वो पलकें झपका रही है, लेकिन बेसिकली वो ब्लिंक क्या हो रहा है, उसके फेदर्स, उसके पंख जो खोल के बंद हो रहे हैं, फिर खोल के बंद हो रहे हैं, तो झपक बेसिकली फेदर्स रहे हैं और हमें क्या लगता है पलकें झपका रही होगी, जबकि पलकें तो एक पीकॉक कभी भी झपकाती नहीं है। इनफैक्ट ऐसा कहा जाता है कि जो पीकॉक होती है वो कभी भी किसी से आई कांटेक्ट नहीं करती है, नजरें नहीं मिलाती, क्योंकि उसकी आंखें हमेशा खुली रहती हैं, वो इधर उधर देखने लगेगी लेकिन आपसे कभी भी आई कांटेक्ट नहीं करेगी। Okay, so children, this was the end of the explanation of our poem. I hope आपको ये ब्यूटीफुल पोम जो है अच्छे से एक्सप्लेन, अ, उसका जो explanation है आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि इस पोम में हमारी पोएटेस sujata bhatt ने हिंदुस्तान को और उसकी नेशनल बर्ड की ब्यूटी, उसकी अट्रैक्टिवनेस को अप्रिशिएट किया हुआ है। अगर यू-, आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो वेबसाइट पे जाइए which is magnet brains dot com. जब आप वेबसाइट पे जाएंगे तो इस तरीके का एक पेज खुलेगा जहाँ पे अलग से English Woven Words का ऑप्शन है। अगर आपको मेरे इस बुक के वीडियोस देखने हैं तो उस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो आप इस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.